मित्रों, कैसे एक bel patra आपकी किस्मत बदल सकता है? आज का उपाय हर भक्त को करना चाहिए। अगर आपके जीवन में पैसों की तंगी चल रही है, आप पैसों को लेकर जीवन में दुखी हैं, तो आज का ये छोटा सा उपाय आपकी हर समस्या का समाधान है। एक छोटा सा बेलपत्र आपकी पैसों की सारी समस्या को हल कर सकता है। वीडियो को आखिरी तक देखते रहना। आपको एक छोटा सा उपाय अपनाना है, पूरी श्रद्धा से, पूरी भक्ति भावना से इस तरीके को आजमाना है। एक बेलपत्र लेना है। ध्यान रखिएगा, बेलपत्र के तीनों पत्ते सुरक्षित होना चाहिए, कोई सा भी पत्ता कटा फटा नहीं होना चाहिए। एक बेलपत्र लेना है, उसको अपने भगवान के मंदिर में रखना है। जहाँ पर आप भगवान विराजमान है घर में, उनके भगवान के मंदिर में रखना है, माता लक्ष्मी के चरणों में। एक मंत्र का जाप करना है, ओम ह्रीं क्लीं माता महालक्ष्मी मम गृहे आगच्छ आगच्छ ह्रीं नमः। इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। अगर मंत्र समझ में नहीं आया है तो वीडियो को पीछे करके मंत्र को सुन लीजिए। 108 बार इस मंत्र का जाप करना है। अब वो कोई साधारण बेलपत्र नहीं है, बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी और शक्तिशाली बेलपत्र बन गया है। उससे अपनी तिजोरी में रख दीजिए। जहाँ पर आप पैसे इकट्ठे करते हैं, चाहे वो तिजोरी हो, अलमारी हो, वहाँ पर उसको रख दीजिए। वहाँ भी नहीं रख सकते हैं तो अपने पर्स में उसको रख दीजिए। जब तक वो बेलपत्र वहाँ पर मौजूद है, आपके जीवन में कभी भी पैसों की, धन की समस्या बिल्कुल भी नहीं आएगी। जिस भी नए काम को आप करेंगे उसमें आप सफल होंगे। धन प्राप्ति के नए नए मार्ग आपके जीवन में खुलेंगे। पैसा चुंबक की भांति खींचा हुआ चला आएगा। अगर आपके सर पर कर्ज है तो उतरने लगेगा। मित्रों, कोई साधारण उपाय नहीं है, बहुत ही चमत्कारी।